हेलो दोस्तों, आज बात करेंगे monocef वन ग्राम इंजेक्शन के बारे में, जो आपको किसी मेडिकल पर बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों, कोई मेडिसिन खरीदने से पहले आप एक बार उसका एक्सपायरिंग डेट चेक करके ही लें, नहीं तो आपको फ़ायदे के जगह नुकसान भी पहुंचा सकता है। और इसका एमआरपी की बात करें तो ये आपको साठ रुपये में मिल जाएगा। अगर आप होलसेल से लेते हैं तो ये आपको ट्वेंटी या थर्टीन परसेंट डिस्काउंट करके मिल सकता है। और इसका कंपोजिशन का बात करें तो सेफ्ट्राजोन कंपोजिशन इसका मिलाया हुआ है। और इसका कंपनी के बात करें तो ये अरिस्टो कंपनी इस प्रोडक्ट को बनाता है। तो बिना समय वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्या इसका यूज है और क्या साइड इफेक्ट है, इसके बारे में हम बात करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करें और बेल आइकन प्रेस कर दें। उससे क्या है, ऐसा ही रिलेटेड कोई न्यू वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। तो ये आपको चार कंटेंट में ये इंजेक्शन आता है। आपको ये अढ़ाई सौ एम जी, पाँच सौ एम जी और वन ग्राम, टू ग्राम। तो ये monocef एक एंटीबायोटिक है जो बैक्टीरिया इन्फेक्शन को नष्ट करने का काम करता है। इसके बारे में बताएंगे कि ये कौन कौन सा बीमारी में इसका यूज होता है। जैसे आपको दिमागी बुखार हो या आपको निमोनिया हो या बुखार हो आपको, तो उस कंडीशन में इसका यूज होता है। या पीलिया हो या ब्लड इन्फेक्शन हो, उस कंडीशन में भी इसका यूज होता है। या आपके कहीं सूजन हो या पेट उट में सूजन होता है या हाथ उथ में कई बार सूजन हो जाता है या एक्सीडेंट के या कई बार होता है एक्सीडेंट हो जाता है, उस कंडीशन में हड्डी उड्डी फ्रैक्चर हो जाता है, उस समय भी इस monocef का यूज होता है, क्योंकि बैक्टीरिया इन्फेक्शन को नष्ट करने के लिए होता है। और इस इंजेक्शन से लगने से क्या होता है, घाव होता है जो कटे उटे, उसमें ये सुखाने का काम करता है। या आपको यूरिन इन्फेक्शन हो या पेशाब में जलन जैसे होता है, पेशाब में जलन कई बार हो जाता है, उस कंडीशन में भी ये monocef का यूज होता है। या आपके बॉडी में कहीं ऑपरेशन हो, कहीं भी छोटा मोटा घाव फुसरी या कई बार अपेंडिक्स होता है, उस कंडीशन में भी आप, अगर आपको ऑपरेशन हो या पथरी का, उस कंडीशन में भी आपको ये monocef का यूज होता है। या सुई सलाइन जैसे पानी उनी चढ़ता है उसमें भी मिक्स करके आप ये लगा सकते हैं monocef इंजेक्शन। और इसके जो डोज के बारे में बात करें तो आपको ये एक सुबह एक शाम लग सकता है, वो भी आपको डॉक्टर के सलाह से ही आपको ये इंजेक्शन का यूज करना है। और इस इंजेक्शन का यूज आप नस में और मांस में दोनों जगह आप कर सकते हैं। और इसका अढ़ाई सौ एम जी का बात करें तो अढ़ाई सौ एम जी आपको दो साल से आठ साल के बच्चे हो उनको अढ़ाई सौ एम जी का यूज होगा। और जो आठ साल के ऊपर है, पंद्रह साल के अंदर, उनको आपको पाँच सौ एम जी का यूज कर सकते हैं। और जो वन ग्राम का इंजेक्शन है वो अठारह साल के ऊपर व्यक्ति हो, जैसे पेशेंट होता है उस अनुसार ये monocef का इंजेक्शन का यूज होता है। तो इस इंजेक्शन का बिना डॉक्टर के सलाह का आप यूज ना करें।
और एक बात को आपको ध्यान देना है कि कभी भी आपको इंजेक्शन लगवाते हैं monocef या कोई भी इंजेक्शन, तो आपको 10-15 मिनट या 20 मिनट या आधे घंटे आप बैठें, उसके बाद आप इधर उधर जाएं, नहीं तो आपको चक्कर आ सकता है, क्योंकि ये इंजेक्शन बहुत पावरफुल होता है। अगर आपको इंजेक्शन लगता है तो उस समय उल्टी जैसा मन हो जाता है, तो उस कंडीशन में आपको जल्दी से आपको उठ के चलना नहीं, नहीं तो आपको चक्कर आ सकता है। और इसका साइड इफ़ेक्ट का बात करें तो आपको सिर में दर्द या उल्टी जैसा मन हो सकता है या जी मचलाना और आपको दस्त भी हो सकता है। अगर ऐसा हो तो इस इंजेक्शन के बारे में आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा। तो इस वीडियो को समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।